अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है ठीक होंगे। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है कच्चे aam ki chutney. कच्चे आम आजकल सीज़न में हैं, बाज़ार में आए हुए हैं, तो मैंने आम उसके लिए मंगवाए हैं अचार के लिए। तो कुछ आम मैंने अलहदा कर लिए, तकरीबन वन के जी। इनको मैंने छील लिया है। छीलने के बाद मैंने इनको धो के चूल्हे पे चढ़ाया है और इसमें मैं तकरीबन दो कप पानी डालूँगी और इनको उबलने के लिए रख रख दूँगी। तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए ये उबलते रहेंगे। हल्की आंच पे, पहले थोड़ी सी आंच तेज़ हो फिर हल्की हो, और फिर इसके बाद इसमें मैं दो कप चीनी ऐड करूँगी और फिर इसको मिक्स करने के बाद दोबारा इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए हल्की आंच पे ये पकता रहेगा। साथ में इसमें मैं चम्मच चला रही हूँ। ये देखिए आहिस्ता आहिस्ता पानी तकरीबन कम हो गया है और आम भी तकरीबन गल चुके हैं। यहाँ पे स्पाइसेस इसमें जा रहे हैं। वन टेबल स्पून इसमें लाल मिर्च है, वन टेबल स्पून इसमें काली मिर्च है, हाफ़ टेबल स्पून इसमें अदरक का पेस्ट है और हाफ़ टेबल स्पून इसमें ज़ीरा है, थोड़ी सी कलौंजी है और थोड़ा सा तकरीबन हाफ़ टी स्पून इसमें काला नमक जाएगा और साथ ही चिली फ्लेक्स जाएंगी तकरीबन हाफ़ टी स्पून। इनको मैं मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद दोबारा इनको मैं दस से पंद्रह मिनट के लिए हल्की आंच पे इनको पकने के लिए छोड़ दूँगी ताकि इसमें मसाले जो हैं वो रच बस आए, रस बस आएँ। ये देखिए माशाल्लाह मसालों का कलर। अब मैं इसमें तकरीबन एक कप इस स्टेज पे एक कप सिरका डालूँगी इसको सेव करने के लिए ताकि हमारी Chutney ख़राब ना हो। आप इसको दो से तीन माह के लिए फ्रिज में रख के इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दोबारा से इसको मैं चम्मच चला के फिर दोबारा इसको तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए धीमी आंच पे छोड़ दूँगी ताकि ये पकती रही, हमारी Chutney जो है ना वो गाढ़ी होती रही और सारा अरोमा जो मसालों का है, सिरका है, इसमें रच बस आए। इसमें मैं थोड़ा सा food कलर डालूँगी, ये ऑप्शनल है। ये रेड कलर ही मेरे पास पड़ा हुआ था, आप इसमें येलो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हिलाने के बाद मैंने इसको दोबारा दस से पंद्रह मिनट के लिए दोबारा पकने के लिए छोड़ दिया। आहिस्ता आहिस्ता हमारी जो Chutney है वो देखिए गाढ़ी होना शुरू हो गई है। food में अगर कलर ना हो तो खाने का भी दिल नहीं करता। ये देखिए माशाल्लाह इसका कलर कितना तेज़ आया है। तकरीबन हमारी Chutney तैयारी के मराहिल में है, थिक होना शुरू हो गई है। ये देखिए माशाल्लाह, आहिस्ता आहिस्ता अभी से ही मेरे मुंह में पानी आ रहा है इस Chutney को देखते ही। ये देखिए माशाल्लाह थिक हो गई है। अब मैं फ्लेम ऑफ करूँगी इसका और इसको डिश आउट करूँगी और चेक भी करूँगी कि कैसी बनी है। माशाल्लाह व्यूवर्स, बहुत मज़े की बनी थी, आप भी ट्राई कीजिए। दुआओं में याद रखिए। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।